कि अनके में थुख जी तिर्फ यह दूए हैं वे विव पूस्ति करें लिए इसे कि अर्मिर अगर आप खा के उप गये हैं वही आलु वही वही आप दाना श्रू हरा कि ना तु बनाएंगे सिर्प इसन नदाना सेगे ना एकदम सुना इक श्वादिश में टेर को खाने के ब प्रॉब्लम होती है जैसे ची मेरा हमेना ब्रैथ में आलू खाना बेलकुल से बीने फैसन है अगर हम आलू खाते हैं तो मेरे गले में जलन होने लगती है तो इसलिए मैं आलू बहुत कम खाती हूं बहुत कम क्या मतलब दिन में अगर एक आलू खाली तो खाली यह नहीं इतन तो इसके लिए फ्रेंड्स हम यहां पिना आप देख सकते हैं सेंगदाना ना अच्छे से रोस्ट कर लिए बहुत जादा नहीं किये हैं बस इतना इसको रोस्ट किये हैं कि इसका छिलका उतर जाए अब आप सभी के भी यह काम आएगा जैसे हमारी तरह जो आलू जादा नही कि यहां पिक कपड़ा पिछाएंगे इसका छिलका ना बहुत आसानी से इस तरह निकल जाता है कभी-कभी क्या रहता है कभी-कभी गरम भी रहता ना तो हाथ भी जलता है अगर आपके पास सब्जी वाली डलीय कोई है ना उस्चे से इसका छिलका भी निकल जाता है फिलाल सब्जी की डलीय तनी अच्छी से साफ नहीं है कि हम ब्रत के लिए उसको यूज कर सके कि एक बहुत छोटी सी है लेकिन उसमें ना इसका चिलका नहीं निकले गा अब यह नहीं है भी दिखिए यह हैं लेकिन बहुत छोटा छोटा इसका होल है आ इसमें निकले गां नहीं इसका च्लका अच्छे से जो बड़ा है ना सब इसी में रह जाएगा एडी के दिल इस मेरा ये भी किसी कामकति ने говорить तो इसको ना मैं थाली में करके इसका च्लका नेकालूगी इसे ठटक के इसको ना सिंख में भी पछें सकते हैं अब इस बाना हम पाउडर बनाएगी और यह ना बहुत जादा बारीक करने के चक्कर मिना पड़े यह थोड़ा सा दरदरा ही रहता ना तो भी बहुत ही अच्छा लगता है चलिए इसको पीस लेते हैं मिक्सिजार में हम अब यह मेरी हाथ का चूड़ी जो है ना ना रातरी की पहले दिन में डाली थी नहीं तो यह टूट गई धिरे-धिरे करके सिर्फ एक बची है और जो बैंगल हमने का ले थे अपने हाथ से ना पूरा ना वह पता नहीं का रख दे दिखी ने राए तो बड़ा आजीब लग अब कल हमन करेंगे ना तब उसके बाद ना रातरी के टाइम पी क्या हाना कुछ नव दिन में जो रहता है और उसके बीच कुछ नया नहीं पहन सकते और चूड़ी सारी नहीं है हमारे पास पैंकल जो है मिली नहीं रहा कहा निकाल करेंग दिया हम तो अभी यह हम ना पीस है और इसको ना चालने की बिल्कुल से जब्रत नहीं है इस थोड़ा सा दरदरा ही है तो चलते हैं गैस के तरफ अभी मेरा दूद भी ऊबर यहां पर यहां पी हम डालेंगे घी एक चमज अभी मेरा घी गरम हो गया है यहां पर दाल देंगे जीरा इसको धोली है जीरा हम इसमें डालेंगे कड़कुटा हरी निर्च डालेंगे पार्चे करेंगे ते öhर आप यहां पर डालेंगे एक तामाटा आप जादर टामाटा ही ले सकते हैं रहा हो आ हम झातार बllers बैस्यार पार्टा में ऊब हो अधे उति नगी था मतने लेंगें यह इपर्स खाति मेंदेंगें अपने ऐग ती किप कर देते हैं अभी एक तर्माटर दाले हुए है हम तो दो करब पतक छुद गया था उसको भी डाल दिये हैं यहां पर डाल देंगे नमक हमें इतना डालना है तर्माटर में बहुत जल्दी से ना सॉफ्ट हो जाएगा इसे यह जो सेंगदाना हम पीस के रखिक में यह डा कि अच्ट अचा है जो है कोई भी उजब हम करते हैं तो विना दही और विने नीवो बना हमें बिल्कुल हुथ जमता कितना भी हमारे प्रहार में टमाटर हो लेकिन नला हम निमों और दही लेते ही लेते हैं लेकिन क्या उल्यटा है सब दुख भगवान को ना हमी को देना था जूम करके दिखाते हैं यह दिखी अब हम इसमें डालेंगे पानी इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है इसके साथ ना चटने भी बना सकते हो अब हम यहां पडालेंगे अब इसको एक सी दो मिनट के लिए पकाएंगे बस यहां देखी फ्रेंट्स जटपट पलार बनके तयार है और कुट्टे बहुत भूंक रहे हैं रात हो गया है अभी साड़ी तरस बज रहे हैं बच्चों सब को खिला-फिला के गया सभी साफ करके तुम्हें अपना फलार बनाने बैठे हूं कि लिए कि सब कुछ करके ना जैसे जूठा हो जाता ना बैस और बच्चे है ना शू देते हैं ना इधर सब कुछ करके ना तभी मैं अपना करती हूं काने पिनेगा तो यहां पर देखिए इसकी रेसिपी कैसी लगी आप सभी क को प्लीज बताना जरू कमेंट करना आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो पुरा देखना तो तो फिर चली फ्रेंट्स हम इस वीडियो को ना यहीं पिंड करते हैं मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में इसी तरफ वीडियो पसंद आये हो तो प्लीज लाइक करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब में तो तक्रीव बाए और गुट टाइट